हेलो स्टूडेंट्स, अब हमारा है फोर्थ का बी पार्ट, एक सेल वाला टॉपिक और मैं आपको बता देती हूँ। देखो क्या कह रहा है, goods sold to Ramalingam, list price है three lakh seventy five percent, twenty percent discount है। Three lakh seventy five percent thousand का ट्वेंटी परसेंट करते हैं तो सेवेंटी फाइव थाउजेंड ही आएगा। इसका मतलब हमने एक्चुअल में सेल उसको कितनी की है, थ्री लैख की की है, ठीक है। और हमने सामने वाले को टू परसेंट डिस्काउंट दे दिया, वो भी कौन सा, कैश डिस्काउंट। तो इसको तो शो नहीं करते ट्रेड को, लेकिन कैश को तो शो करते हैं। तो तीन लाख पे दो परसेंट, थ्री लाख पे तो मतलब हमने छः हज़ार का डिस्काउंट दिया है। तुम्हें बस याद क्या रखना है, जो ये आप कैश डिस्काउंट देते हो ये इस वाली अमाउंट जो इस ट्रेड डिस्काउंट माइनस करने के बाद एक्चुअल में थ्री लाख आ रहा होगा, उस पर देखो गवर्नमेंट के पैसे, टैक्स किसका है, गवर्नमेंट का, उस पर तो हम डिस्काउंट नहीं दे सकते ना। हम डिस्काउंट किस पे देंगे, लिस्ट प्राइस पे, जो भी हमने एक्चुअल में सेल किया है ट्रेड डिस्काउंट माइनस करने के बाद। देखो जैसे देखो इसमें हमने जो जो चीज़ें पहले तो सेल किया तो यहाँ पर आ जाएगा to sales, sales always credit, sales के साथ क्या क्या आएगा, to output CGST account, to output SGST account, ये तो डन हो गई। और पैसा मिला है हमें बैंक से, चेक मिला है क्योंकि, और हमने क्या किया है, सामने वाले को डिस्काउंट अलाउ किया है, ये हो गई एंट्री है। एंट्री के बाद देखो three lakh seventy five thousand का मैं कितना परसेंट करूँगी, ट्रेड डिस्काउंट माइनस कर दूंगी सेवेंटी फाइव। इसका मतलब मैंने एक्चुअल में सेल उससे कितने का किया है, थ्री लाख का। ये क्या है, एक्चुअल सेल है। बस तुम्हें याद रखना जो ये हम कैश डिस्काउंट देते हैं ना, ये इस अमाउंट पे दे सकते हो आप सामने वाले को। तो इधर देख लो आप, थ्री लाख का तो मैंने सेल किया, उस पर नाइन परसेंट क्या है, GST है, तो twenty seven thousand tax CGST, twenty seven thousand SGST. तो यहाँ पर अमाउंट लिख दो, थ्री लाख का तो sale, twenty seven thousand C G S T और twenty seven thousand S G S T. इसका मतलब हमें मिलने कितने चाहिए थे, two lakh three lakh fifty four thousand मिलने थे, लेकिन हमने क्या कहा उसे, हमने डिस्काउंट दे दिया, तो डिस्काउंट सिर्फ इस अमाउंट पे जाएगा क्योंकि ये तो गवर्नमेंट का पैसा है, इस पे हम डिस्काउंट, अगर हम सारी अमाउंट पे डिस्काउंट दे देंगे, इसका मतलब हम क्या कर रहे हैं, सब पे अमाउंट, इसका मतलब हमने टैक्स पे भी डिस्काउंट दे दिया, और टैक्स तो गवर्नमेंट का है, हमारे हाथ में थोड़ी ना है जो हम उस पर डिस्काउंट दे देंगे। तो डिस्काउंट सिर्फ किस पे देना, ये वाला जो हमारी अमाउंट है जिसका हमने सेल किया है। तो थ्री लाख पे मैंने कितना डिस्काउंट दिया उसे, टू परसेंट, तो इसका मतलब मैंने छः हज़ार का उसे क्या दे दिया, डिस्काउंट। अगर तुम्हें डिस्काउंट समझ में आ गया ना, फिर टोटल में से डिस्काउंट को माइनस कर दो।
या तो ऐसे कर लो, देखो टोटल में से टोटल देना कितना था इतना, लेकिन डिस्काउंट दे दिया छः हज़ार का, तो छः माइनस कर दो इसमें से, तो three lakh forty eight thousand, इसका मतलब एक्चुअल अमाउंट हमें, हमने उसे, हम उससे हमें मिल गई क्योंकि हमने सेल किया है, ठीक है। अब देखो एक और लॉजिक समझो, ये देखो टू लाख नाइन्टी फोर आएगा, अगर मैं डिस्काउंट को माइनस करूँ तो इसका मतलब मुझे मिलने कितने थे मेरे सामान पे, गुड्स पे मुझे मिलने कितने थे टू लाख सेवेंटी, वो टू लाख नाइन्टी फोर, और टैक्स कितने का मिलना था ट्वेंटी सेवन, ये तो गवर्नमेंट का है, इस पर कोई डिस्काउंट नहीं होगा, तो भी देख लो वही आएगा, नौ दस चार चौदह आ गया ना थ्री लाख फोर्टी। या तो डिस्काउंट, बस तुम्हें याद रखना है डिस्काउंट सेल पर या परचेज पर हो सकता है, ट्रेड डिस्काउंट माइनस करने के बाद जो अमाउंट है उस पर डिस्काउंट कैलकुलेट करके टोटल में से माइनस कर दो, आंसर आ जाएगा। या फिर ये डिस्काउंट और टैक्स तो अपना पूरा का पूरा ही लेगी गवर्नमेंट, तो बस सिंपल, ठीक है। तो आप प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और सब्सक्राइब करें। कॉन्सेप्ट समझ में आ गया होगा, मेन कॉन्सेप्ट है।